कहानी का नाम, शानदार सोने की छड़ी। एक छोटे से गाँव में मोहन नामक एक गरीब किसान रहता था। उसकी किस्मत में मेहनत और संघर्ष था, लेकिन वह कभी हार मानने वाला नहीं था। एक दिन खेत में काम करते समय उसे एक चमकदार सोने की छड़ी मिली। मोहन ने छड़ी को देखा और सोचा कि यह उसकी किस्मत बदल सकती है। वह उसे लेकर घर चला गया। घर में मोहन ने छड़ी को अच्छे से साफ किया और उसे अपनी पत्नी को दिखाया। पत्नी ने सुझाव दिया कि उसे राजा को दिखाना चाहिए, क्योंकि राजा का दरबार अमीर और बुद्धिमान लोगों से भरा था। मोहन ने छड़ी को राजा के दरबार में ले जाने का निर्णय लिया और दरबार पहुँचते ही राजा को उसे दिखाया। राजा ने छड़ी को देखकर सोचा कि यह एक अद्वितीय और मूल्यवान वस्तु हो सकती है। उसने मोहन से छड़ी का मूल स्रोत पूछा, लेकिन मोहन कुछ नहीं बता सका। राजा ने मोहन को एक चुनौती दी कि वह इस छड़ी के बारे में पूरी सच्चाई बताए, वरना उसे सजा भुगतनी पड़ेगी। मोहन ने डरते डरते छड़ी के बारे में सच्चाई बताई कि उसे खेत में मिली थी। राजा ने मोहन की ईमानदारी की सराहना की और उससे पूछा कि वह क्या चाहता है। मोहन ने राजा से केवल यह अनुरोध किया कि उसकी मेहनत की सराहना की जाए और उसे थोड़ी मदद दी। मोहन ने नई जमीन पर मेहनत की और जल्द ही उसकी किस्मत बदल गई। गाँव वाले भी उसकी ईमानदारी और मेहनत से प्रेरित हुए। नैतिकता। ईमानदारी और मेहनत से ही जीवन में सच्ची सफलता और सम्मान प्राप्त होता है। कहानी समाप्त।